हाय फ्रेंड्स, सुबह के ब्रेकफास्ट में कुछ नई तरोताज़ा रेसिपी बनाने की सोच रहे हो और समझ में नहीं आ रहा है क्या बनाएं, वो भी बिना सोडा बिना दही, इंस्टेंट वाला हेल्दी नाश्ता। तो चलिए सूजी से बनाते हैं आज एक मज़ेदार सी रेसिपी। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी सूजी ली है, साथ में इतना ही मैं यहाँ पर पानी ले रही हूँ। कह सकते हैं कटोरी या एक कप गर्म पानी ले रही हूँ। गर्म पानी से ये फ़ायदा होगा जो हमारी सूजी है वो इंस्टेंट फूल जाएगी। और अगर आप गर्म पानी नहीं ले रहे हैं तो आप इसको सादे पानी या नॉर्मल पानी में भी भिगो सकते हैं, बस पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे डाल दीजिए। तो चलिए यहाँ पर सूजी को हमने गर्म पानी में घोल कर रख दिया है।
अभी इसे रखेंगे एक साइड में, कर लेते हैं दूसरी तैयारी। तो यहाँ पर एक मैंने पैन ले लिया है, पैन में मैंने यहाँ पर आधा चमचा तेल डाल दिया है। कोई भी तेल आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में मैंने एक बड़ी प्याज यहाँ पर रफली चॉप करके डाल दी है। मीडियम प्याज हो तो आप यहाँ पर दो भी ऐड कर सकते हैं। तीन से चार हरी मिर्च डाल दी है तीखेपन के लिए। मिर्च की क्वांटिटी आप यहाँ एक से दो भी कर सकते हैं अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं। बस प्याज को और मिर्ची को हमें यहाँ पर हल्का सा इतना भूनना है कि जिससे इसका हल्का फुल्का कलर चेंज हो जाए। ज़्यादा इसको हमें यहाँ पर ब्राउन या इसका हमें कलर चेंज नहीं करना है। तो देखिए जो हमारी प्याज है, मिर्ची है, इसका कलर अब यहाँ पर चेंज हो चुका है। गैस की फ्लेम करेंगे हम यहाँ पर बंद और इस मिक्सचर को थोड़ा ठंडा करने के बाद हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे मिक्सी जार में। गरम गरम ट्रांसफ़र नहीं करना है आपने, इसको थोड़ा ठंडा करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको इसको ट्रांसफ़र करना है। अब इसमें हम यहाँ पर डाल रहे हैं थोड़ी सी लाल मिर्च, ये कम तीखे वाली है। अगर आपके पास कम तीखे वाली ना हो तो आप साधारण मिर्च पाउडर डाल सकते हैं, पर कम मात्रा में। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और यहाँ भी मैं ग्रेट किया हुआ पका हुआ नारियल ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर अगर आपके पास कच्चा नारियल है तो वो भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर मैंने आधी कटोरी ग्रेट किया हुआ नारियल डाला है और इसको सूखा ही मैंने पीस लिया है। तो जो इसमें हमारे प्याज में मॉइस्चर था तेल का, उसमें ही ये देखिए ये पीस चुका है और ये हमारी एक चटपटी सी चटनी तैयार हो गई है इस नाश्ते के साथ खाने के लिए।
अब कर लेते हैं दूसरा काम। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो उबले हुए आलू लिए हैं, मीडियम साइज़ के आलू हैं। और अगर आप बड़ा आलू लेते हैं तो एक ही लीजिएगा और इसको यहाँ पर हम ग्रेट कर लेंगे। बस ग्रेट करते समय ये ध्यान रखिए कोई आलू की गुठली या लम्स ना रहे, क्योंकि हमें बिल्कुल बारीक आलू चाहिए बिना गुठली और लम्स के। तो चलिए दोनों आलू मैंने यहाँ पर अच्छे से ग्रेट कर लिए हैं। फिर भी अगर कोई गुठली या चंक्स रह गया हो तो मैं उसके लिए यहाँ पर एक चम्मच का इस्तेमाल कर रही हूँ और उससे मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से आलू को ऊपर नीचे कर दूंगी, जिससे कोई गुठली या लम्स ना रहे। तो चलिए यहाँ पर मैंने अच्छे से ये आलू का एक पेस्ट बनाकर रेडी कर लिया है। अब इसमें तीखापन, चटपटापन देने के लिए हम थोड़ा सा एक टुकड़ा अदरक का ग्रेट कर कर और एक हरी मिर्ची बारीक कट कर कर ऐड कर रहे हैं। साथ में एक प्याज ले रही हूँ बारीक कट कर कर। अगर आप प्याज नहीं खाते तो आप प्याज स्किप भी कर सकते हैं, यानी हटा सकते हैं। साथ में मैंने एक छोटा टमाटर लिया है विद पल्प, यानी बीज के साथ ही मैं इसको यूज़ कर रही हूँ बारीक कट कर कर।
साथ में मैंने यहाँ पर खूब सारी धनिया पत्ती डाल दी है। धनिया पत्ती अगर आपके पास ना हो तो आप यहाँ पर कड़ी पत्ता भी इस्तेमाल कर सकते हैं बारीक कट कर कर। आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स और स्वाद अनुसार ही नमक डाल रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा चम्मच नमक ऐड किया है और आधा चम्मच से कम एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पर डाल रहे हैं अमचूर पाउडर। और उसके बाद इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स दे देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर जीरा पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, उसका भी एक अच्छा फ्लेवर इसके अंदर आएगा। तो फिलहाल जीरा पाउडर मैंने ऐड नहीं किया, अगर आपके पास है तो ज़रूर से डालें और इस मिक्सचर को हम यहाँ पर रेडी कर लेंगे। और हाँ, अगर आप यहाँ पर उबले हुए आलू का इस्तेमाल करना नहीं चाहते हैं या इंस्टेंट आपके पास उबला हुआ आलू ना हो तो आप यहाँ पर एक कच्चा आलू अच्छे से ग्रेट कर कर निचोड़ कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम सूजी के पेस्ट को देख लेते हैं। सूजी हमारी एक साइड में रखी थी, इसको अब हम यहाँ पर अच्छे से थोड़ा सा फेंट लेंगे। फेंटने से क्या होगा, जो इसमें उभरे उभरे कण हैं सूजी के वो अच्छे से सेटल हो जाएंगे। तो अब इसमें जो हमने आलू की भुजी बना के तैयार रखी थी उसको इसमें हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। बहुत टेस्टी, बहुत यमी नाश्ता बनता है। सुबह के instant breakfast में, बच्चों के टिफ़िन में या शाम को डिनर में अगर कुछ हल्का फुल्का खाने का मन हो तो आप ये हेल्दी सी रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो इसमें हमने आलू का मिक्सचर डाल के इस पेस्ट को अच्छे से यहाँ पर मिक्स करना है और ये देखिए अच्छे से फेंटना है। जितना अच्छे से आप फेंट लेंगे ना इस मिक्सचर को, आपका जो नाश्ता है उतना ही अच्छा बनेगा और उतने ही अच्छे तरीके से निकल कर आएगा। तो आप यहाँ पर इस बैटर की कंसिस्टेंसी देख लीजिए, बिल्कुल इसी तरीके का चाहिए, ना ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। तो पेस्ट बनकर तैयार है। और यहाँ पर मैंने गैस पर एक तवा चढ़ा दिया है। तवे पर डालेंगे हम दो से तीन चम्मच तेल और उसको अच्छे से यहाँ पर स्प्रेड कर देंगे, यानी कि अच्छे से जो हमारा तवा है उसको तेल से हम यहाँ पर ग्रीस कर देंगे। आप चाहें तो इससे भी कम तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि ज़्यादा तेल लेना है, बहुत कम तेल का नाश्ता है ये। और ऊपर से मैंने यहाँ पर राई को स्प्रिंकल कर दिया है और साथ में मैं यहाँ पर ले रही हूँ फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए कड़ी पत्ता। आप चाहें तो यहाँ पर धनिया पत्ता भी ले सकते हैं, पर फ्लेम को हमें बिल्कुल कम रखना है। और उसके बाद एक छोटा चमचा बैटर का भरकर एक ही जगह डालकर हल्का सा आप इसको फैला दीजिए। फैलाते समय एक बात ध्यान रखिए, ना तो ये ज़्यादा पतला ही रहे और ना ही ज़्यादा मोटा, बिल्कुल इसी तरीके से हमें इसको यहाँ पर फैलाना है, जैसे कि मैं यहाँ पर फैला रही हूँ। तो एक बार में नाश्ते के जितने पीसेस आपके तवे पर इजीली फैल जाएं उतने ही फैलाने हैं जो आपस में चिपके ना। और ये देखिए, जब नीचे से नाश्ता कलर चेंज कर ले उसके बाद आप इसको पलट दीजिए।
बहुत इजी नाश्ता है, इंस्टेंट बन जाता है सुबह की भाग दौड़ में, और ना टूटता है ना फटता है, ना दही है ना इनो है और ना ही सोडा है। घर के ही मात्र कुछ सामान से ये नाश्ता झटपट तैयार हो जाता है। बस इसी तरीके से अलट पलट कर दोनों साइड से हम इस नाश्ते को यहाँ पर अच्छा क्रिस्पी ब्राउन होने तक बढ़िया से यहाँ पर शैलो फ्राई कर लेंगे। शैलो फ्राई क्या कह सकते हैं कि सेक लेंगे। और ये देखिए, आप नाश्ते की रंगत देख के ही अंदाज़ा लगा पा रहे होंगे कि नाश्ता कितना टेस्टी और यमी बना है, मुंह में पानी आ रहा है देखकर ही। तो है ना बहुत इजी सुबह की भाग दौड़ में इस नाश्ते को बनाना। और हाँ, आपने मेरी रेसिपी कहाँ से बैठकर देखी है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और ये देखिए गर्मा गर्म टेस्टी हेल्दी नाश्ता बनकर हमारा झटपट वाला तैयार है। फिर चाहे आप इसे सॉस के साथ खाएं, ग्रीन चटनी के साथ खाएं या दही के साथ खाएं, बहुत यमी है। एक बार इसको आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो रेसिपी अगर पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी डिफरेंट रेसिपीज़ के लिए। और ये देखिए ऊपर से है क्रिस्प और अंदर से है सॉफ्ट, एकदम यमी। तो और ऐसी डिफरेंट रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.